डेली केपिल्स के खिलाप लखनू की टीम लखनू में ही मैच हार गई उस सिर्फ हार नहीं कहेंगे इसे दरसल बुरी तरह से हार गई सर्मनाख धंग से हार गई यार कम से कम घर में तो हारना ठीक नहीं हो और हार भी रहे हो तो ऐसे तो मत हारो यार एक ही मैच में लखनू की पिट गए हो यहाँ पर तारीफ करनी होगी डैली कप्टल्स के खिलाडियों के जिन्हों ने मैच को अपने कबजे में सुरू से ही रखा और लखनों के ना तो गैंद बाजों को चलने दिया ना ये बल्ले बाजों को चलने दिया और बड़े आसान तरीके से एवाला मैच जी के थे और यहां से लग रहा था कि सायद 110 120 तक ही पहुंच पाएं और आइपेल 24 का सबसे लुएस्ट स्कोर बना डाले हाला की पर यहीं से कहीं से आयूस बदोनी के अंदर किसी की आत्मा आ गई और लगा कि यह बंदा तो खेलना जानता है अभी तक तो इन्होंने को अपन से रन बनाए तो अगर हम यहां पर इनकी बल्लेवाजी का नजारा देखें तो हमें एक बहुत बड़ा फ्लॉप सो दिखता है लखनू के बल्लेवाज़ों का देखते हैं कुंटन डीकॉक शाहाब दे तेरा गयंदों में 19 रन बनाए तो कियल राहुल ने 22 गयंदों में 49 हाला कि ओपनिंग जोडी ने तो ठीक ठाक रन बना दिये थे 25 अबर में 28 रन बना करके ओपनिंग जोडी चूटी थे कुंटन डीकॉक के रूप में लेकिन यहीं से फिर लगातार बिकट गिरे और एक समय ऐसा आया कि जब 94 रन पर साथ बिकट गिर गये थे 13 अबर में लेक लेकिन इसके बाद जब जैली कपिल्स के बल्लेवाज आए तो यकीन नहीं हुगा कि यह वही पिछ है जिस पर लखनू के बल्लेवाज खड़े होने से घवरा रहे थे वो आयराम गयराम बने उसी पिछ पर पृत्वी सो और जेम्स प्रेजर मैग गर्ड यही है बहुत लगाए और कुल मिला करके एक तोड़ा से एक मुमेंट पर ऐसा लगा था जब पाबर पिले खत्म होगा कि यहां पर डैली कप्टल्स वाले साइथ थोड़ा सा दवाव में आ जाएंगे लेकिन पाबर पिले में वो इतने जदा रन बना चुके थे दस से ज्यादा की अबर करने के लिए और बड़े आसाने से डैली कप्टल्स वाले इस मैच में जीत गए डैली कप्टल्स की और से प्रतिविस्टों ने एक बार फिर सी बहुत बढ़िया सुरुगा दी 22 बनाए लेकिन डेविड वॉनर आज भी कुछी नहीं कर सके और 9 गंदों में 8 बनाए लेकि के बाद कप्तान साहब रिसब पंथ अपनी सांदर फॉर्म को जारी रखते हुगे आए और 24 गंदों में 41 ठोक डाले दो छक्के चार चौके को मदद से इसके बाद तो कुछ बचा ही नहीं था क्योंकि जब तक रिसब पंथ आउट होते तब तक बोर्ड पर 146 रन टंग च इतासल कर ली यहां पर इस मैच में लखनो को मिलता है जीरो और डैली काप्टल्स को मिलते हैं पूरे दो अंक और इसी के साथ अब पॉइंट स्थाल का में उलट फेर भी हो गया है यहां पर हलाएं कि डैली काप्टल्स की सिहत पर थोड़ा सा कम असर हुगा है वो दस में स अब 9 स्थान पर पहुँच चुकी लेकिन लखनो की टीम जो तीसरे स्थान पर थी अब वो 4 स्थान पर किसा गई है और कहीं नहीं लखनो के लिए अप खत्रे की गंटी वच चुकी है तो कुल मिला करके लखनो की इस दैनिया परदास्ट को देखने के बाद अब संदे के बादल उम्रा पड़े हैं क्योंकि मुंबाइन इसकी फौंबापस आ चुकी है ऐसे में देखना दिल्चस्प होगा कि क्या लखनो की टीम अपनी आपको प्ले आफ में पहुंचा पाती है नहीं आपके कहकरना कमेंट करके मिरा जरूर्द है इस वीडियो को देखने के आप आपके बहुत बहुत धनबाद मिलतेगे जरूर्द तब तक के लिए नमस्कार